राशियों की तुलना प्रतिशत के द्वारा भी कर सकते हैं। तो आइए समझते हैं प्रतिशत क्या है। प्रतिशत राशियों की तुलना का एक अलग तरीका है। जब हम प्रतिशत के आधार पर तुलना करते हैं तो कुल राशि को सौ मान लेते हैं। जैसे एक बैग में बारह गेंदों में से तीन काली और नौ सफ़ेद है तो काली गेंद का प्रतिशत हुआ तीन बटे बारह गुणा सौ बराबर पच्चीस प्रतिशत। सफ़ेद गेंद का प्रतिशत नौ बटा बारह गुणा सौ बराबर पचहत्तर प्रतिशत। तो हम कह सकते हैं कि बैग में 25 प्रतिशत काली और 75 प्रतिशत सफ़ेद गेंदें हैं। आपको कुछ परिस्थितियाँ देते हैं, इन्हें ध्यान से देखिए और आपस में चर्चा कीजिए कि प्रत्येक के लिए अनुपात और प्रतिशत में कौन सी विधि अधिक उपयुक्त है। पहली परिस्थिति है, इडली के मिश्रण में होता है एक बटा तीन उड़द की दाल और दो बटा तीन चावल, यानी तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत उड़द की दाल और छियासठ दशमलव छह प्रतिशत चावल। दूसरी परिस्थिति, कक्षा में बच्चों की संख्या है, लड़कियाँ तीन, लड़के दो, यानी साठ प्रतिशत लड़कियाँ और चालीस प्रतिशत लड़के।
प्रतिशत का अनुप्रयोग एप्लीकेशन ऑफ़ परसेंटेज बट्टा। बच्चों, आओ एक परिस्थिति पर विचार करते हैं। दीपक को अपने स्कूल के लिए कुछ सामान खरीदना है। वह बाज़ार गया। उसने देखा कि स्टेशनरी की दुकान के बाहर लिखा हुआ था, प्रत्येक वस्तु की खरीद पर छह प्रतिशत की छूट। दीपक ने उस दुकान से एक पैकेट पेंसिल का खरीदा और दुकानदार से पूछा कि इस एक पैकेट के कितने रुपए हुए।
ये पेंसिल का पैकेट कितने रुपए का है?
यह पचास रुपये का है, लेकिन छः प्रतिशत छूट होने के कारण तुम्हें सैंतालीस रुपये का पड़ेगा।
अच्छा, ये तुमने कैसे पता कर लिया?
छूट या बट्टा वस्तु के निर्धारित या अंकित मूल्य पर होता है, इसलिए छूट की राशि को उससे घटाकर वस्तु बेचते हैं, जिससे वस्तु के बेचने का मूल्य उसके निर्धारित या अंकित मूल्य से कम हो जाता है।
बट्टा अथवा छूट बराबर अंकित मूल्य ऋण विक्रय मूल्य। बट्टे की दर प्रतिशत में व्यक्त की जाती है और सदैव अंकित मूल्य पर ही ज्ञात की जाती है। उदाहरण एक एक शर्ट की कीमत तीन सौ रुपये है और दुकानदार उसे 20 प्रतिशत छूट पर बेचता है तो शर्ट पर बट्टा व विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। उदाहरण एक, हल। प्रश्न में दिया है कि शर्ट की कीमत तीन सौ रुपये है, यानी उसका अंकित मूल्य हुआ तीन सौ रुपये। अंकित मूल्य बराबर तीन सौ रुपये। इसके बाद प्रश्न में हमें बताया गया है कि दुकानदार उसे 20 प्रतिशत छूट पर बेचता है। तो छूट, या हम कह सकते हैं बट्टे की दर कितनी हुई? बराबर 20 प्रतिशत। अब हम कह सकते हैं क्योंकि बट्टे की दर 20 प्रतिशत है तो हम यह कह सकते हैं कि सौ रुपए में सौ रुपए अंकित मूल्य के लिए पर बीस रुपए बट्टा है। तब यदि हम एक रुपए अंकित मूल्य पर इसे ज्ञात करना चाहें तो क्या कहेंगे? तो एक रुपए अंकित मूल्य पर बट्टा होगा, क्या करेंगे आप इसे? हम कहेंगे बीस बटे सौ रुपए। चलिए अब प्रश्न में हमें अंकित मूल्य कितना दिया हुआ है? तीन सौ रुपए। तो अब हम तीन सौ रुपए के लिए इसे ज्ञात कर लेते हैं। तीन सौ रुपए पर बट्टा बराबर कितना मिलेगा? बीस बटे सौ गुणित तीन सौ। इसे हल कर लेंगे तो यदि हम सौ का पहाड़ा ले लें तो सौ एकम सौ, सौ तिया तीन सौ और तीन गुणित बीस हमें मिलेगा साठ रुपए। तो चूँकि प्रश्न में आपको बट्टा और विक्रय मूल्य ज्ञात करने कहा गया था तो बट्टा तो हमें मिल गया। बट्टा बराबर कितना हो गया? तीन सौ रुपए अंकित मूल्य पर बट्टा बराबर हो गया साठ रुपए। अब हम ज्ञात करेंगे इसका विक्रय मूल्य। चलिए आगे हल करते हैं। हमें बट्टा का मान प्राप्त हुआ था, बट्टा बराबर साठ रुपए। अब हमें ज्ञात करना है विक्रय मूल्य। हम जानते हैं कि विक्रय मूल्य बराबर होता है, विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य ऋण छूट या बट्टा।
तो हम मान रख देते हैं, अंकित मूल्य हमारे पास प्रश्न में कितना दिया गया है? तीन सौ रुपये। और छूट कितना प्राप्त हुआ हमें? साठ रुपए। यानी कि दो सौ चालीस रुपए जो है वो वस्तु का या शर्ट का जो कीमत है वो कितनी हो गई? दो सौ चालीस रुपए। तो हम कह सकते हैं कि शर्ट की कीमत है, कीमत बराबर दो सौ चालीस रुपए। इस प्रकार हमें बट्टा और विक्रय मूल्य दोनों ज्ञात हो गया और प्रश्न हल हुआ।